मामा के श्राद्ध वाले ट्वीट पर अब एमपी कांग्रेस के अध्यक्ष और पूर्व सीएम कमलनाथ ने भी जवाब दिया है। कमलनाथ ने ट्वीट में सीएम शिवराज सिंह चौहान की लंबी आयु की कामना की है, तो साथ ही उन्होंने पूछा है कि सीएम को हर चीज के पीछे कांग्रेस ही क्यों नजर आती है। कमलनाथ ने लिखा कि अगर सीएम को लगता है कि उनके खिलाफ गलत ट्वीट किया गया है तो उन्हें कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए।
प्रिय कार्तिकेय चौहान जी, आप जो ये इल्जाम लगा रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने माननीय मुख्यमंत्री जी के श्राद्ध का कोई पोस्ट किया है, ये सरासर गलत है। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी, आपके पिताजी की खूब लंबी उम्र हो। हमारा राजनीतिक विरोध है, सिद्धांतिक विरोध है, इसका मतलब ये नहीं है कि उनके बारे में इस तरह की बात कहें। आप जरा ढंग से पता कराइए, थोड़ा बहुत इंटेलिजेंस आपके पास होगा। भारतीय जनता पार्टी के अंदर बहुत से दुश्मन शिवराज सिंह चौहान जी के बैठे हुए हैं, उन्होंने ही ये शरारत की है और उन्होंने ये शरारत भी की होगी कि श्राद्ध पक्ष में उन्हें टिकट दिलाया। तो इन चीजों से आप सावधान हो। हम उनकी लंबी आयु की कामना करते हैं।
और चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी लेंगे हमारे सहयोगी अमृतांशी हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़ गए। अमृतांशी, देखिए चुनाव नजदीक है, इसके पहले हम देखते हैं कि बयानबाजी लगातार दोनों पक्षों की तरफ से होती रहती, लेकिन मामा का श्राद्ध ये जो ट्वीट सामने निकल कर आया है, इसने सियासी गलियारे में एक अलग ही जंग छेड़ दी है, जहां पर शिवराज कह रहे हैं कि जिन्होंने भी ट्वीट किया है भगवान उन्हें लंबी उम्र दे, तो इधर कांग्रेस भी सफाई देती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल, देखिए एक ट्वीट आता है विद कांग्रेस नाम के एक ट्विटर हैंडल से, उसमें जो है मामा का श्राद्ध करके एक पोस्ट किया गया है। हालाँकि ये पूरी तरीके से एक राजनीतिक पोस्ट है, लेकिन इसके बाद जो है कांग्रेस पूरी तरीके से घिरती हुई नजर आई है इस ट्वीट को लेकर, क्योंकि कांग्रेस का नाम जो है इसमें शामिल रहा है इस ट्विटर हैंडल में, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर bjp ने चौतरफा हमला कांग्रेस पर बोल दिया। और जब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बेटे कार्तिकेय सिंह चौहान की इस पर जो है प्रतिक्रिया सामने आई और उन्होंने काफी दुख जताया इसको लेकर, तो कहीं ना कहीं उसके बाद राजनीति और भी ज्यादा तेज हो गई। जब कार्तिकेय सिंह चौहान की इस पे प्रतिक्रिया आई तो कांग्रेस की ओर से जो है ये सफाई दी गई कि ये जो ट्वीट है ये उनके हैंडल से नहीं किया गया है, ये कोई ऑफिशियल पेज नहीं है। और इसके बाद जो है ये बात बढ़ती गई जब कमलनाथ और कांग्रेस के तमाम नेताओं के इसमें ट्वीट सामने आए और ये कहा गया कि ये ट्वीट bjp द्वारा ही प्रायोजित किया गया है ताकि वो सिंपैथी ले सकें। लेकिन इस पर अब तक जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की कोई प्रतिक्रिया नहीं आई थी। लेकिन कल देर शाम जब मुख्यमंत्री एक रोड शो में पहुंचे, चुनावी अभियान की शुरुआत करने पहुंचे, तब वहां पर जो है मुख्यमंत्री का एक अलग रूप नजर आया और मुख्यमंत्री ने जो है साफ तौर पर कांग्रेस पर कड़े शब्दों में हमला बोला कि वो चाहते हैं कि मामा का श्राद्ध किया जाए, कांग्रेस चाहती है, विपक्षी दल चाहते हैं कि मामा को मर जाना चाहिए। इस तरीके से मुख्यमंत्री ने जो है कांग्रेस पर बार-बार हमला बोला। लेकिन मुख्यमंत्री ने यहाँ पर एक और जो है हम कह सकते हैं दो टूक जवाब दिया कि मामा एक फीनिक्स पक्षी की तरह है और वो राख भी बन गए तो वो वापस आएंगे।
मुख्य सीधे तौर पर देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यहाँ पर करारा जवाब देते हुए कांग्रेस को कहा कि वो जो है अभी पीछे हटने नहीं वाले हैं और साफ तौर पर कांग्रेस का डर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से जो है वो झलकता हुआ नजर आ रहा है, इसलिए बार बार मुख्यमंत्री का नाम वो कांग्रेस लगातार रट रही है। हालांकि कांग्रेस लगातार ऐसा आरोप लगा रही है कि ये प्रायोजित ट्वीट है, सिंपैथी गेन करने के लिए किया गया है, लेकिन वहीं पर bjp जो है इसको पूरे एक मुद्दे की तरह भुना रही है और कांग्रेस पर जो है हमलावर होती हुई नजर आ रही है।
हम्म।
केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से लेकर तमाम bjp के बड़े नेताओं ने कांग्रेस के जो ये कथित ट्वीट है इसकी कड़ी आलोचना की है और कहीं ना कहीं सियासी गलियारों में हलचल इसलिए भी है क्योंकि चुनाव आ गए हैं और सोशल मीडिया वॉर जो है वो अब खुलकर bjp और कांग्रेस के बीच में सामने आ रहा है।
हम्म।
हालांकि ये ट्वीट किसके द्वारा किया गया है, ये किसका ऑफिशियल हैंडल है, ये अभी तक जो है वो पता नहीं लगाया जा सका है। इसलिए कांग्रेस ने इस पर चुटकी ली कि अगर आपको पता लगाना ही है कि ये किसका ट्वीट है तो आप इस पर कार्रवाई कीजिए, IT से पता लगवाइए, पुलिस से जो है कार्रवाई करवाइए।
हम्म।
लेकिन साफ तौर पर मुख्यमंत्री ने इसका भी जवाब दे दिया कि हम कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते, जो लोग भी ऐसी बातें कर रहे हैं हम उनकी भी लंबी उम्र की कामना करते हैं। तो एक इमोशनल सिंपैथिक अगर हम बात करें, एक एंगल निकलकर चुनावी गलियारों में सामने तो आ ही रहा है, लेकिन ऐसे जो मुद्दे जो छोटी-छोटी चीज़ों से शुरू होते हैं लेकिन फिर राजनीति का इनमें रंग चढ़ जाता है तो ये काफ़ी बड़ा रूप ले लेते हैं।
हम्म।
और Madhya Pradesh में फिलहाल जो है मामा का श्राद्ध का जो ट्वीट और पोस्ट है वही सबसे ज़्यादा चर्चाओं में बना हुआ है, जिस पर मुख्यमंत्री से लेकर कमलनाथ से लेकर सभी नेताओं की कड़ी प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं और ये विधानसभा चुनाव जो आने वाले हैं उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं प्रबल मुद्दा भी बन गया है। जी।
तो बिल्कुल इस ट्विटर ने राजनीतिक रंग ले लिया है जिस पर बयानबाजी लगातार हो रही है। अब देखने वाली बात ये होगी अमृतांशी कि क्या bjp की तरफ से इस ट्विटर को लेकर कोई शिकायत की जाएगी और इस पर क्या कुछ कार्रवाई देखने को मिलेगी। नजरें आप बनाए रखिएगा अमृतांशी, आगे भी अपडेट लेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।